तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से अपने आईटीआई के Original Certificate और consolidated marksheet को डायरेक्टली अपने फ़ोन से download कर सकते हो। जी हाँ, आपके वेबसाइट पर, एनसीवीटी के वेबसाइट पर dgt की तरफ से आपका Original Certificate और original marksheet जो है वो अवेलेबल करवा दिया गया है। आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कि आपको किस तरह से ये दोनों चीज़ें download करना है। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
तो सबसे पहले आपको गूगल पर आकर के टाइप करना है NCVT MIS और इसे सर्च करना है। सर्च करने के बाद आप देख सकते हो जो ये पहली वेबसाइट यहाँ पर खुल करके आ रही है NCVT MIS की, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आप देख सकते हो कुछ इस तरह से वेबसाइट आपके सामने खुल करके आ जाएगी। ये NCVT की ऑफिशियल वेबसाइट है और यहाँ ऊपर की तरफ आपको एक ऑप्शन मिलेगा, ये आप देख सकते हो ट्रेनिंग का एक ऑप्शन मिल रहा है और इस पर क्लिक करने के बाद नीचे आपको ट्रेनिंग प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद कुछ इस तरह से आपके सामने खुल करके आएगा और यहाँ पर आपको कुछ डिटेल्स फिलअप करनी है, जैसे आपको registration number, guardian name, date of birth, ये सारी चीज़ें यहाँ पर पुटअप करनी है। एक बात का ध्यान रखिएगा कि रजिस्ट्रेशन नंबर के आगे आपको कैपिटल आर लगाना है याद से, साथ ही गार्जियन नेम डालने के बाद आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डालना है। डेट ऑफ बर्थ डालने के लिए आपको इस तरह से कैलेंडर खुल करके आएगा, जहाँ पे आपको सबसे पहले ईयर चूज़ कर लेना है, उसके बाद कुछ इस तरह से आपको मंथ चूज़ कर लेना है और एट लास्ट आपको डेट चूज़ कर लेना है। इसके बाद आप देख सकते हो इस तरह से आपका डेट ऑफ बर्थ आ चुका है। अब नीचे की तरफ ये जो आपके सामने कैप्चा दिया गया है इसको आपको ऊपर में इंटर करना है। रिमेंबर मी पे टिक करके आपको सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना है और उसके बाद आपका ट्रेनी प्रोफाइल कुछ इस तरह से खुल करके आएगा। फोटोज़ वगैरह आप मैच कर लीजिएगा, इस तरह से आपका भी खुल करके आएगा। और नीचे आप देख सकते हो ईयर का ऑप्शन है यहाँ पे, सेकेंड ईयर और फर्स्ट ईयर का। थोड़ा सा आप यहाँ पर अगर स्वाइप करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ से आप मार्कशीट download कर सकते हो फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का। लेकिन अगर आप लोग अपना सर्टिफिकेट download करना चाहते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे की तरफ आपको दो ऑप्शंस प्रोवाइड किए गए हैं, तो यहाँ से आप कर सकते हो। यहाँ पे आप देखिए पहला ऑप्शन है प्रिंट सर्टिफिकेट का और दूसरा ऑप्शन है यहाँ पे मार्कशीट का। सो यहाँ से प्रिंट सर्टिफिकेट पर जैसे ही आप क्लिक करोगे ये आप देख सकते हो download होना शुरू हो गया है और ये खुल करके कुछ इस तरह का आ गया है। ये देखिए गाइज, यहाँ पर आपका जो Original Certificate है आईटीआई का, एनटीसी सर्टिफिकेट, इस तरह से download हो जाएगा। इसे आप प्रिंट करवा सकते हो। बिल्कुल फ़ोन से मैंने ये आप लोगों को download करके दिखाया है। इसके साथ साथ चलिए हम लोग consolidated marksheet को download करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो कुछ इस तरह से यहाँ पर ये भी download हो गया है। जस्ट नाउ पे मैं क्लिक करता हूँ और ये देखिए फ़ोन से ये भी हमारा यहाँ पर download हो चुका है। सारी जानकारियाँ आप यहाँ पर देख सकते हो। पास है ये लड़का, फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर दोनों की डिटेल इस consolidated marksheet में दी गई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सारी जानकारियाँ हैं और इसे प्रिंट करवा करके आप आराम से ईजिली यूज़ कर सकते हो। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस था कि आप किस तरह से अपने इस ट्रेनी प्रोफाइल की मदद से इसे download कर सकते हो। और इसी तरह की जानकारियाँ हमारे इस यूट्यूब चैनल Anandji Educator पर आपको पल पल मिलती रहती है। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही साथ वीडियो अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।